हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, एक आवेशित तार की त्रिज्या ए की अर्धवृत्ताकार चाप के रूप में मोड़ा गया है। यदि देखिए आवेश घनत्व लैम्डा कूलम पर मीटर है तो केंद्र पर वैद्युत क्षेत्र है, इसके उत्तर कुछ इस प्रकार हैं। तो इसमें हम बच्चों फिजिक्स में हम बहुत डायरेक्टली फार्मूला याद करना पड़ता है इस चैप्टर से, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से। तो यहाँ पर हमें अर्धवृत्ताकार चाप बोल रहा है तो हम अर्धवृत्ताकार न लेके एक जनरल फॉर्म लेते हैं, एक चाप ले लेते हैं, उससे फिर हम डायरेक्टली जो कंडीशन है वो निकाल लेंगे। यहाँ सिंपली हमें एक चाप लिया है और हमें क्या बोल रहा है कि सेंटर पर जो है, सेंटर ओ पर वैद्युत क्षेत्र ज्ञात कीजिए। अब सेंटर पर हम वैद्युत क्षेत्र हमें ज्ञात करना है, तो चलिए अब हम क्या करें कि इस पर बहुत सारे आवेश विस्तृत होंगे। तो अब हम क्या करें, बहुत छोटा सा जो है लेंथ का, अगर ये हम थीटा ले लें तो ये हो जाएगा डी थीटा, ये डी एल। अगर हम बहुत छोटे लेंथ पर जो विस्तृत वो है, एक आवेश लें डी क्यू, डी क्यू यानी एक बहुत छोटा सा आवेश, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जो डी एल की वैल्यू होती है वो हो जाएगी आर डी थीटा। वो चाप बराबर जो है ये होता है, उसका हम एंगल के फॉर्म में जानते हैं, तो हमारा ये निकल के आ जाएगा। तो अब यहाँ से हम देखते हैं लैम्डा हमें दिया है आवेश घनत्व। जो आवेश घनत्व होता है वो क्या होता है, वो होता है इकाई आवेश पर विस्तृत जो है आवेश है वो वही जो है हमारा लैम्डा होता है आवेश घनत्व। तो अब हम इसके लिए देखें तो ये इस पर देखें तो यहाँ छोटी सी लंबाई के लिए तो यानी जो D Q by D L होगा, और डी एल की वैल्यू हमें दिया है तो डी एल की वैल्यू हो जाएगा D Q by R D theta. तो यहाँ से हम डी क्यू देख सकते हैं, डी क्यू होगा लैम्डा आर डी थीटा, यानी ये हमने मान निकाल लिया। अब आइए हम चलिए यहाँ पर थोड़ा आप देखते हैं, ये हम जो आवेश है डी क्यू, इस पर ओ पॉइंट पर लगने वाला वैद्युत क्षेत्र जो है इस दिशा में आएगा। अब एंगल बाइसेक्टर से देखें तो ये जो है ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा थीटा। अब ये बहुत छोटा है तो हम इसको, इसका वैद्युत क्षेत्र डी ई लिख सकते हैं। अब हम इसका जो है घटक कर दें तो जो है अगर हम ये देखें कुछ ऐसे तो ये हम मान ले वाई घटक ये एक्स घटक, तो ये आपका आ जाएगा डी ई कॉस थीटा। इसका जो परपेंडिकुलर वाला होगा एक्स एक्सिस पर ये होगा डी ई साइन थीटा।
अब ऐसा तो है नहीं कि यही सिर्फ एक चार्ज है, ऐसे डी क्यू करके बहुत सारे चार्ज होंगे। तो ये अगर मान लीजिए ऐसा ही सेम कंडीशन एक हम यहाँ ले लेते हैं डी क्यू चार्ज, तो इसके कारण से जो इलेक्ट्रिक फील्ड का क्षेत्र होगा डी ई, तो यहाँ पर भी थीटा हो जाएगा। तो इसका जो ये वाला perpendicular D E sine theta ये हो जाएगा और ये इधर जो है डी ई कॉस थीटा। यानी इसमें मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो आपका परपेंडिकुलर वाले हैं ये आपके कैंसिल हो जाएंगे। ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं। तो इस पर जो रिजल्टेंट वैद्युत क्षेत्र है वो आपका वाई डायरेक्शन अक्ष अक्ष पर बनेगा। तो अब हमें चलिए वैद्युत क्षेत्र फाइंड करते हैं। तो अभी हमने थोड़ा सा फाइंड किया है, तो हम जब पूरा फाइंड करने के लिए जब हम छोटे से बड़े में जाते हैं तो उसका जो है हम समाकलन करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं। यानी डी ई का हम जब समाकलन कर देंगे तो हमें क्या फाइंड होगा, और यहाँ से अगर हम डी ई बोल सकते हैं, डी ई क्या हो, होगा, ये होगा के डी क्यू बाई इनके बीच की दूरी आर स्क्वायर, ये होता है। तो और अब हमें यहाँ पर इंटीग्रेशन किसका है, डी ई कॉस थीटा का, क्योंकि जो रिजल्टेंट है हमारा जो है पूरा, अगर इन पूरे की बात करें तो हमारा जो है डी ई कॉस थीटा ही आएगा, यानी ये जो डी ई साइन थीटा वाला टर्म है वो आपका कैंसिल हो गया है। <clears throat> अच्छा, एक और चीज़ कि ये जो हमारा आर्क बना है, चाप है, इन पूरे के बीच का जो एंगल है वो फाई है, वो फाई है। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं, अब हम इसको सॉल्व करें तो <clears throat> तो ये आपका हो जाएगा डी ई की वैल्यू रखें तो के डी क्यू और डी क्यू और बटे आर स्क्वायर और ये कॉस थीटा। अब यहाँ से जब हम डी क्यू आ ये सब वैल्यू रखें, मान रखेंगे तो ये आ जाएगा K upon R R square. D Q की वैल्यू हमने निकाला है यहाँ से, डी क्यू की वैल्यू ये डी क्यू, तो लेमडा, लेमडा भी कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, तो ये बाहर चला आएगा। तो अब अंदर क्या बचेगा, कॉस थीटा डी थीटा, ये आर से आर कट जाएगा तो ये आपका आ जाएगा के लेमडा बटे आर. अब इसका जो समाकलन मतलब लिमिट रखेंगे, लिमिट कहाँ से रखेंगे, अब ये अगर हम फाई की बात करें इन दोनों के बीच का, तो फाई क्या है, अगर हम यहाँ से देखें तो ये वाला पूरा एंगल फाई बाई टू है और ये भी वाला जो है फाई बाई टू है। तो अगर हम एंगल की बात करें तो हमारा जो लिमिट होगा वो माइनस फाइव बाई टू से फाइव बाई टू होगा। ये ऐसा ही इसलिए होगा कि ये क्योंकि जो एंगल बाई ये एंगल है वो एक तो जो लिमिट है दोनों का जो है मतलब एक को क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है, इसलिए हमने एंगल को नेगेटिव में लिया है। अब आइए हम इसको सॉल्व कर देते हैं लिमिट को। तो अब ये जब हम हटाएंगे तो आपका आ जाएगा के लेमडा बाई आर. अब ये कॉस का हो जाता है साइन थीटा। अब लिमिट रखेंगे थीटा फाई बाई टू से माइनस फाई बाई टू। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा अपर लिमिट, ये के लेमडा आर और ये sine phi by two minus और माइनस का साइन फाइव बाई टू, जैसे ये साइन साइन एक सेकेंड, तो जो जो ये फाइव बाई टू है ये ये बाहर चला जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये भी आपका हो जाएगा sine five by two. Limit हम हमेशा upper limit minus lower limit करके सॉल्व करते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा आपका टू के लेमडा बटे are sine phi by two. ये हमारा एक जनरल फॉर्म में आ गया, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये आपका हो गया कि किसी चाप के कारण उसके केंद्र पर लगने वाला लगने वाला जो है वैद्युत क्षेत्र है। तो अब हमसे क्या पूछ रहा है, अब हमसे पूछ रहा है कि अर्धा अर्धवृत्ताकार, यानी अर्धवृत्ताकार की हम बात करें तो ये जो है, ये ये एंगल जो है फाई, अभी जो है ये फाई, फाई का यहाँ पर कितना मान हो गया, यहाँ पर फाई बराबर हो गया 180। तो हम सिंपली इसमें पुट कर देंगे, तो हमसे जो प्रश्न में पूछा है अर्धवृत्ताकार चाप, तो हमें याद मान मिल जाएगा। तो हम यहाँ से देखें टू के लेमडा बाई आर, अब फाई का मान 180 रखेंगे तो साइन 180 बाई टू नब्बे, साइन नब्बे, साइन नब्बे का मान हम जानते हैं एक होता है, तो टू के लेमडा बाई आर, ये हमारा ये ये हमारा आंसर। अब हमारा चूंकि आंसर जो है आ, के के फॉर्म में नहीं है, मतलब तो यानी के की वैल्यू हम रख देंगे, के बराबर होता है टू लेमडा, के होता है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन not ये आर, तो दो से दो कट जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा लेमडा बटे two pi epsilon naught R, जो हमारा आंसर होगा लेमडा बटे टू, लेमडा बटे two pi epsilon naught R. अच्छा आर सॉरी आर की जगह हमें ए दिया है, यानी हमें आर की जगह ए दिया है, यानी जो हमारा आंसर होगा वो ए हो जाएगा। यानी हमने जनरल फॉर्म में आर ले ही लिया है ये, क्योंकि बदलेगा नहीं, यानी हमारा जो आंसर है चूंकि आर बराबर ए है, तो जो इसका आंसर आएगा, आंसर है लेमडा बटे two pi epsilon naught A, ये हमारा आंसर होगा। तो आंसर हमारा lambda by two pi epsilon naught A, यानी सी, सी करेक्ट आंसर है। Thank you.